अपनी नाभी पर लगा लें बस ये एक चीज इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे लेकिन वो चीज ऐसी क्या है ये जानने के लिए बने रहे हमारे साथ वीडियो में बिल्कुल अंत तक नमस्कार मित्रों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर तहे दिल से स्वागत करता हूँ मित्रों इस संसार में कोई भी ऐसा प्राड़ी नहीं है जो धन की इच्छा ना रखता हो हर कोई यही चाहत रखता है कि उसके पास इतना सारा धन हो कि वह उससे अपनी सभी इच्छाएं पूरी कर सके यदि बहुत सारा नहीं तो कम से कम इतना धन तो हो ही कि वो अपना गुजारा कर सके मित्रों धन को प्राप्त करने के लिए कुछ लोग सही राह चुनते हैं वो धन को पाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं परन्तु कुछ लोग छल कपट का सहारा लेकर आतिशीग्र धन पाने की कामना करते हैं दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास पैसे ज्यादा दिन तक टिक नहीं पाते, उनकी इस आदत का अंदाजा इसी बाद से लगाया जा सकता है कि सुबा को उनका पर्स पैसों से भरा रहता है, लेकिन शाम होते ही कुछ चंद सिक्कों के अलाबा उनके पास कुछ भी नहीं रहता, ऐसे में अधिकतर ल ऐसे शास्त्रों से जुड़े अचूक उपाय लाए हैं, जिन्हें अपनाने से आपके पास सदैब धन तिका रहेगा, और आपका पर्स कभी खाली नहीं होगा, मित्रों आज हम आपको बताएंगे बहुत ही महत्पूर और खास चीज के बारे में, जिसको करने से आपके जी बलकि धन प्राप्ति के नए नए मार्ग आपके जीवन में खुलते हैं, क्यूंकि जब भी आपकी उर्जा बदलती है, नकारात्मक से सकारात्मक होती है, तो खुद ही सुख और समरिध्धी आपके जीवन में आकर्शित होनी शुरू हो जाती है, लेकिन इसके पीछे का र कि किस प्रकार से आपको ये करना है, इस प्रियोग के कितने ज़्यादा लाब आपको मिल सकते हैं, इसलिए इस वीडियो में बताई गई सभी बातों को बिल्कुल ध्यान से समझ कर आप इसका जरूर लाब उठाएं, क्यूंकि जब भी आप इस प्रियोग को करते हैं, तो ज्यादा शक्तिशाली ये प्रियोग माना जाता है मित्रों आपको जानकर आश्चर रहे होगा कि जब बच्चा छोटा होता है और छोटा बच्चा मा के पेट में होता है तो मा की नाभी से उसे सारा पोशन मिलता है यानि कि जितनी भी चीजें वो ग्रहन करता है वो मा की नाभी से ही प्राप्त करता है इसलिए नाभी का बहुत ही ज़्यादा खास महत तो है लेकिन काफी लोगों को इसके बारे में नहीं पता होता इसलिए वो लाब नहीं उठा पाते लेकिन मित्रों ये जितनी भी बाते हम आपको बताते हैं, इनको ध्यान से सुन कर, समझ कर, अगर आप अपने जीवन में उतारते हैं, इनका इस्तेमाल करते हैं, तो निश्चित ही बदलाव होता है, और जो भी आप पाना चाहते हैं, वो सभी चीजें आपको मिलती हैं, सुक, समरिद्धी, धन, आपकी और आकर्श सकते हैं, तो आपको सिर्फ इतना करना है, कि अपनी नाभी पर सडसों का तेल आपको लगा लेना है, सिर्फ इतना करने से ही आपके होट फटने बंद हो जाते हैं, और आपको अपने होटों पर और कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, तो आप खुद देख सकते किस प्रकार नाभी पर कुछ खास चीजें लगाने से आपको फायदा मिलना शुरू हो जाता है। इसी प्रकार से अगर आपका गुरू ग्रह खराब है तो आप अपनी नाभी में थोड़ा सा हल्दी का तिलक लगाना शुरू कर दें। ध्यान रखें आपको गीली हल्दी का इस्तेमाल नहीं करना है बलकि सूखी वी हल्दी का थोड़ा सा तिलग आपको अपनी नाभी पर रोजाना करना चाहिए क्योंकि जब भी आप ऐसा करेंगे तो इससे आपके ग्रह पर असर पड़ता है आपका गुरू ग्रह बलवान बनन शुरू हो जाता है इसी से आपकी उर्जा तुरंत बदलती है और आपकी नकारात्मक उर्जा सकारात्मक होनी शुरू हो जाती है और जब भी ऐसा होता है तो धन आपकी और आकरशित होता ही है जिस परकार गुरू ग्रह किस्मत का ग्रह है तो हल्दी को नाभी में लगाने से किसमत भलबान बननी शुरू हो जाती है इतने ज्यादा फायदे आपको इस प्रियोग से मिलते हैं बाहराल दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक सरूर करें साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें दोस्तों मैं मिलता हूँ आप से एक इसी प्रकार की अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई और थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो